हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए Bhindi ki sabzi की बहुत ही इजी रेसिपी फ्रेंड्स, जो कि आप लोग हमेशा खाना पसंद करेंगे। और घर में बच्चों को, बड़े को भी, बहुत लोगों को भिंडी खाना पसंद नहीं होता है, क्योंकि इसमें जो हल्का चिपचिपापन जो होता है वो बहुत लोगों को पसंद नहीं आता है। लेकिन आज मैं जिस तरीके से Bhindi ki sabzi की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स, उस तरह से अगर आप बनाएंगे तो भिंडी में बिल्कुल भी चिपचिपापन नहीं लगेगा। और भिंडी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, ज़रूर खाना चाहिए। तो एक बार आप हमारी तरह से ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पे हाफ़ के जी भिंडी ली है, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। करने के बाद से इसका जो डंठल है, यानी कि जो साइड वाला हिस्सा है, इसको हम कट करके निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से इसको निकाल देना है और इसको बारीक बारीक करके कट कर लेना है। ज़्यादा मोटा कट नहीं करना है हमको, बारीक कट करना है, जिससे क्या होगा ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगी और क्रिस्पी बनती है तो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो देख सकते हैं आप लोग इसकी थिकनेस बस इतनी ही रखूँगी मैं। और उसके बाद से फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से बनाते हैं तो घर में बच्चे बड़े सब लोगों को ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगेगी और जो लोग बिल्कुल नहीं खाते हैं भिंडी, वो लोग भी एकदम उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो यहाँ पे हमने भिंडी को कट करके तैयार कर लिया है। तो देखिए सारा भिंडी अच्छे से हमने कट कर लिया है और उसके बाद से हमने यहाँ पे इसका फ़ोरन भी तैयार कर लिया है, जिसमें हमने लहसुन, हरी मिर्च और प्याज को कट किया है। तो प्याज हमने यहाँ पे तीन से चार मीडियम साइज के लिए, प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा रखी जाती है इसलिए, क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है भिंडी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज को हमने लंबा लंबा कट किया है, इसको बारीक कट नहीं किया है हमने, तो इसलिए इसी प्रकार से इसको कट करना है। और उसके बाद से मिर्ची अपने हिसाब से आप रख लीजिएगा, जितना भी कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। तो हम यहाँ पे हरी मिर्ची का ही यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद से इधर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। और उसके बाद जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसका तड़का लगाएंगे, जिसमें हम डालेंगे थोड़ा जीरा और थोड़ी सी मेथी। तो दोनों चीज़ डालेंगे जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद से जब ये दोनों चीज़ तड़क जाएंगी फिर हम यहाँ पे लहसुन डाल देंगे। तो लहसुन हम थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। और उसके बाद से आप ये भी देख सकते हैं कि हमने इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा यूज़ किया है, क्योंकि जो भुजिया सब्ज़ी होती है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से बहुत अच्छी बनती है। और जब लहसुन अच्छे से फ्राई हो जाएगा, भून जाएगा, तब हम यहाँ पे हरी मिर्ची भी ऐड कर देंगे। करने के बाद से इसको भी अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए यहाँ पे धीरे धीरे जो है मिर्ची और लहसुन दोनों अच्छे से भून चुका है। जब ये थोड़ा भून जाएगा तब हम इसमें प्याज भी ऐड कर देंगे। और जो भी हरी सब्जियां बनाई जाती है फ्रेंड्स, उसमें प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया जाता है, मतलब एकदम गोल्डन ब्राउन नहीं रखा जाता है, थोड़ा सा क्रंची टाइप का किया जाता है, यानी कि थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाता है, बस उतना ही हमको चाहिए, उतना ही हमको इसे भूनना है। तो बस इसे ढक कर के अच्छे से भून लेंगे और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं धीरे धीरे इसका जो कलर है वो ट्रांसपेरेंट जैसा होता जा रहा है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो प्याज है वो अच्छे से भून गया है, देख सकते हैं आप। और इसके बाद से अब हम इसमें डाल देंगे भिंडी। तो बस इसी इतने ही स्टेज तक इसको भूनना है प्याज को, उससे ज़्यादा नहीं भूनना है। तो यहाँ पे हम भिंडी ऐड कर देंगे और करने के बाद से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए। Bhindi ki sabzi में थोड़ा सा प्याज एक्स्ट्रा ही डाला जाता है, इसकी वजह से थोड़ा हल्का मीठापन सा आता है, तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और अभी आप देख सकते हैं भिंडी में अच्छा खासा चिपचिपापन है और ये बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होता है, तो इसको कैसे हटाना है ये भी हम आपको बताएंगे। और उसके बाद से एक मीडियम साइज़ का आलू भी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो आप चाहें तो भिंडी को ऐसे ही बना सकते हैं या फिर आलू भी मिक्स कर सकते हैं। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे और अब हम इसको मिक्स करने के बाद से इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी चिपचिपी लग रही है भिंडी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले। तो इसमें हम डालेंगे हल्दी और नमक। मैं और कोई मसाले ऐड नहीं करती हूँ इसमें, क्योंकि हल्दी और नमक से ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और उसके बाद से हम इसमें डालेंगे आधा नींबू। तो नींबू डालना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। नींबू डालने से क्या होता है, जो भिंडी में चिपचिपाहट होती है ना, वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, वो बिल्कुल उसमें नहीं रहती है। और इससे हमारी जो भिंडी है उस बहुत ही क्रंची टाइप की होती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो नींबू आप ज़रूर डालें, बहुत अच्छा होता है। तो अभी आप देख सकते हैं कितना चिपचिपापन सा लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे ये सारा चिपचिपापन ख़त्म हो जाएगा। तो बहुत से लोग यही पसंद नहीं करते हैं, जिसकी वजह से भिंडी नहीं खाते हैं, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगा। तो अभी आप देखिए कितना चिपचिपापन लग रहा है। अब मैं इसको ढक करके पकाऊंगी दो से तीन मिनट के लिए, ताकि आलू भी अच्छे से गल जाए और भिंडी भी। तो अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस स्टेज पे भिंडी की जो चिपचिपाहट है वो एकदम ख़त्म हो गई है। देखिए जब मैं इसको इस तरह से उठा रही हूँ तो बिल्कुल भी उसमें चिपचिपापन नहीं लग रहा है। और इससे क्या होगा, बहुत ही क्रिस्पी बनेगी और एक टैंगीनेस सा फ्लेवर आएगा भिंडी में। तो यहाँ पे हमारी जो सब्ज़ी है ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। इसको मैं दो मिनट के लिए और ढक करके पका लूँगी। और उसके बाद से ये देखिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी भिंडी और आलू की भुजिया बन करके, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ऐसी और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऑल पे क्लिक ज़रूर करें। उससे क्या होगा, हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.